दोस्तों welcome back to my channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक छोटा सा ट्रांसमीटर बना सकते हो जो ऑडियो को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट कर सकता है। दोस्तों इसका जो रेंज होगा ये लगभग हंड्रेड मीटर ही होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो यहाँ पर Microphone लगा हुआ है जो कि साउंड को रिसीव करता है, वॉइस को रिसीव करता है और एक रिसीवर पर भेजता है, और जहाँ पर स्पीकर लगा होगा आप वहाँ पर सुन सकते हो। तो देखिए अभी
Hello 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 hello. दोस्तों जैसे आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहोगे, मैं आपको स्टेप वाइज बताऊंगा कि कैसे आप इस सिंपल सा सर्किट को अपने घर पर बना सकते हो बहुत ही आसानी से।
तो इस सर्किट को बनाने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ जो कि आपका आर एफ मॉड्यूल आता है। तो यहाँ पर मैं इसका जो ट्रांसमीटर और एक रिसीवर होता है, तो यहाँ पर मैं ट्रांसमीटर का यूज़ करने वाला हूँ ऑडियो को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसमिट करने के लिए, ठीक है। तीन टर्मिनल आपको मिलता है, एक होता है ग्राउंड का, एक होता है वी सी सी का और एक होता है डाटा का, ठीक है। जिस तरह की यहाँ पर टर्मिनल लगा हुआ है, तो यहाँ पर लगा हुआ था जो कि मैंने निकाल लिया है। तो ये जो बैटरी कनेक्टर है यहाँ पर आपको दो टर्मिनल मिलता है, जो कि ये वाला जो कि साइड है आपका पॉजिटिव है और ये वाला जो साइड है आपका नेगेटिव है। जो कि आपका वी सी सी वाला इसका जो कि बीच वाला टर्मिनल है इसको मैं कनेक्शन कर देता हूँ पॉजिटिव टर्मिनल पर। तो इस तरह से क्या होगा, आपका जो सर्किट थोड़ा छोटा भी हो जाएगा। यहाँ पर मैं अभी यूज करने वाला हूँ एक six point eight kilo ohms का रेजिस्टेंस, जिससे हमें कनेक्शन करना होगा इसका ये जो वी सी सी वाला टर्मिनल है यहाँ से डाटा तक। और अभी मैं लेता हूँ एक छोटा सा कट पीस वायर जिससे हमें कनेक्शन करना होगा जो बैटरी टर्मिनल के नेगेटिव से तो हम अपना सर्किट का जो कि नेगेटिव है वहाँ पर। तो अभी साउंड को रिसीव करने के लिए मैं यहाँ पर एक छोटा सा माइक इस्तेमाल कर रहा हूँ जो कि आपको मार्केट पर आसानी से मिल सकता है, ठीक है। और ये जो माइक होता है यहाँ पर आपको दो टर्मिनल मिलता है, एक होता है पॉजिटिव का और एक होता है नेगेटिव का। तो ये जो टर्मिनल आप देख रहे हो जो कि बॉडी के साथ थोड़ा कनेक्शन है, ये आपका नेगेटिव वाला टर्मिनल, और ये जो अकेला यहाँ पर खड़ा हुआ है यह पॉजिटिव टर्मिनल, ठीक है। तो अभी हमें इस माइक का जो कि नेगेटिव है इसे हमें कनेक्शन करना होगा इस सर्किट के ग्राउंड पर, माइक का जो पॉजिटिव है इसे हमें कनेक्शन करना होगा डाटा पर। हमारा जो कि ट्रांसमीटर सर्किट है ये भी कंप्लीट हो चुका है। बस यहाँ पर बैटरी डालिए फिर ये रेडी हो जाएगा और जो साउंड है ये रिसीव करेगा माइक के जरिए, ठीक है। और ये जो सर्किट हमने बनाया जो ट्रांसमीटर है इसके जरिए डाटा को जो कि साउंड है इसको ये ट्रांसमिट करेगा रिसीवर के पास, ठीक है। तो अभी हमें एक रिसीवर भी यहाँ पर बनाना होगा जो कि जो कि साउंड है उसको रिसीव कर सके। तो उसके लिए हमें इस रिसीवर को यहाँ पर लेना है जो कि इसका रिसीवर सर्किट होता है। तो इसको हमें थोड़ा मॉडिफाई करना होगा जिससे कि ये उस साउंड को रिसीव कर सके और हमें उसको सुना सके। रिसीवर सर्किट को मैं अभी इस ब्रेडबोर्ड के ऊपर बनाने वाला हूँ, ओके। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर लगा लेते हैं और इसका जो कि वायरिंग है इसको अभी हम यहाँ पर करने वाले हैं, ठीक है। तो जो कि साउंड है रिसीव करके रिसीवर, तो उसको एम्पलीफाई करने के लिए मैं यहाँ पर एक ट्रांजिस्टर इस्तेमाल कर रहा हूँ जो कि N P N transistor B C five four seven का। इसका जो कि डाटा आउटपुट है वहाँ से मैं एक रजिस्टर लगा रहा हूँ जो कि फोर सेवेंटी ओम का रजिस्टर, जिससे हमें लगाना होगा इस ट्रांजिस्टर के बेस टर्मिनल। ट्रांसमीटर का जो कि नेगेटिव है इसके नेगेटिव को और इस ट्रांजिस्टर के एमिटर एमिटर को मैं आपस में कनेक्शन कर लेता हूँ। इसका जो कि पॉजिटिव है इसको लेकर के मैं अलग एक जगह कनेक्शन रख लेता हूँ ताकि मैं इसको पॉजिटिव सप्लाई दे सकूँ, और जो नेगेटिव है इसको भी मैं एक साइड पर रख लेता हूँ, जो कि हमें एमीटर या फिर उस सर्किट से नेगेटिव मिल जाएगा। तो ये हो गया आपका पॉजिटिव, ये हो गया आपका नेगेटिव। एक टर्मिनल को मैं कनेक्शन कर देता हूँ पॉजिटिव पर, और एक को मैं कनेक्शन कर देता हूँ जो कि ट्रांजिस्टर है उसके कलेक्टर पर। दोस्तों इसका जो डायग्राम है आपको वीडियो के अंदर ही मिल जाएगा, बस आप वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा। यहाँ पर मैं सर्किट को पावर सप्लाई देने वाला हूँ थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट एक लिथियम बैटरी से। आप यहाँ पर फाइव वोल्ट का पावर सप्लाई भी दे सकते हो। तो नेगेटिव पर नेगेटिव, पॉजिटिव पर पॉजिटिव में दे रहा हूँ। तो जो सर्किट है ये अभी ऑन हो चुका है। ओके, तो अभी हम अपना ट्रांसमीटर के ऊपर चलते हैं। ट्रांसमीटर पर और एक कनेक्शन हमें करना बाकी रह गया है, वो क्या है, इसका एंटीना का कनेक्शन है। मैंने कॉपर वायर को मोड़ करके एक एंटीना बनाया हुआ है। आप यहाँ पर कोई भी वायर किसी भी डायमेंशन पर ले सकते हो। तो इसको मैं जो एंटीना वाला टर्मिनल यहाँ पर मैं इसको कनेक्शन कर लेता हूँ। दोस्तों अभी हम अपने ट्रांसमीटर को पावर से ले लेते हैं, यानी कि यहाँ पर हम बैटरी को कनेक्शन कर लेते हैं। तो ये कनेक्शन जैसे यहाँ पर कनेक्शन होता है यहाँ पर कुछ साउंड आने लगता है, क्योंकि रिसीवर है। देख सकते हो जैसे कि रेडियो से कुछ साउंड निकलता है उसी तरह यहाँ पर भी साउंड निकल रहा है। ठीक है दोस्तों, अभी हम अपना ट्रांसमीटर को थोड़ा दूरी पर लेके जाते हैं और देखते हैं कितने दूर से रिसीव कर सकता है।
Hello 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 hello. दोस्तों आपने अभी तक अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर देना। दोस्तों आशा करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा। तो अभी मैं लगभग रूम से बाहर हूँ तो आपको साउंड जो है सुनाई दे रहा होगा। ये जो ट्रांसमीटर है ये आपका लगभग हंड्रेड मीटर दूरी तक ये डाटा जो है रिसीव कर सकता है और डाटा जो है ट्रांसमिट कर सकता है।
और जो सर्किट इसे आप कहीं पर भी छुपा सकते हो, बहुत ही छोटा सर्किट है। मैंने यहाँ पर एंटीना बड़ा लगाया हुआ, आप यहाँ पर छोटा भी कर सकते हो। ठीक है जी, वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको प्रोजेक्ट पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलेगा। अगर आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अपने नए वीडियो में कुछ नए ज्ञान के साथ।